अब खबर UPI से जुड़ी हुई, जिसमें होने जा रहा है एक बड़ा बदलाव। डिजिटल पेमेंट के लिए UPI का उपयोग करने वाले यूजर्स को जल्द ही विभिन्न भुगतान के लिए अपने अकाउंट में राशि ब्लॉक करने की सुविधा मिलेगी। होटल बुकिंग, शेयरों की खरीद बिक्री जैसे विभिन्न लेन देन के लिए UPI के जरिए राशि अपने खाते में ब्लॉक करने और भुगतान करने की सुविधा मिलेगी। RBI ने बुधवार को UPI में एक बार की राशि ब्लॉक करने और उसे अलग-अलग कार्यों के लिए काटे जाने यानी single block and multiple debit की सुविधा देने की घोषणा की है। ग्राहक जब भी आवश्यक हो पैसा काटे जाने के लिए अपने बैंक खातों में धनराशि निर्धारित कर संबंधित इकाई के लिए भुगतान को तय कर सकते हैं। RBI के इस कदम से ई कॉमर्स और शेयर बाजार में निवेश के लिए भुगतान करना आसान हो जाएगा। इसके लिए रिजर्व बैंक अलग से दिशा निर्देश जारी करेगा। RBI ने आज एक और बड़ी घोषणा की है। अब आप भारत बिल पे सिस्टम के जरिए अपने घर का किराया, स्कूल की फीस और टैक्स भी भर सकेंगे। RBI ने भारत बिल पे सिस्टम यानी बीबीपीएस में सभी पेमेंट और कलेक्शन शामिल कर इसका दायरा बढ़ाने की घोषणा की है। अभी बीबीपीएस के पास अलग-अलग समय पर होने वाले भुगतान या व्यक्तियों को मिलने वाली राशि के भुगतान की सुविधा नहीं है, जिससे अभी प्रोफेशनल सर्विस फीस का भुगतान, शिक्षा शुल्क, टैक्स भुगतान, किराया संग्रह इसके दायरे में नहीं आते हैं, लेकिन जल्द ही ये सारी सुविधाएं इस पर उपलब्ध होंगी। RBI गवर्नर शक्तिकांत दास ने कहा है कि इस नई व्यवस्था बीबीपीएस को व्यक्तियों और व्यवसाय को व्यापक समूह के लिए सुलभ होगी। अब खबर मोबाइल से भेजे जाने वाले मैसेज से जुड़ी हुई। दूरसंचार नियामक trai ने कहा है कि किसी आपदा की स्थिति में आपदा प्रबंधन अधिनियम के तहत कमेंट अलर्ट प्रोटोकॉल के जरिए भेजे जाने वाले एसएमएस पर दो पैसे का शुल्क नहीं लगेगा। हालांकि आपदा प्रबंधन अधिनियम के तहत निर्देश जारी न होने पर सीएपी के तहत भेजे जाने वाले एसएमएस पर वे टेलीकॉम कंपनियां प्रति एसएमएस दो पैसे का शुल्क लगाएंगी जिनके नेटवर्क का इस्तेमाल इन्हें भेजने के लिए किया गया। यह प्रावधान आपदा या सामान्य स्थितियों में भेजे जाने वाले एसएमएस के लिए है। trai ने दूरसंचार शुल्क आदेश 2022 में संशोधन किया है। इसके मुताबिक सेल ब्रॉडकास्ट सिस्टम के तहत संदेश भेजने पर कोई शुल्क नहीं लगेगा।